सबको जय मसीह की। मैं Pastor Lalji Vishwakarma. आइए आज दिन की नई शुरुआत के लिए सुबह की प्रार्थना हर एक के लिए करते हैं। प्रार्थना शुरू करने से पहले मैं वचन के माध्यम से हर एक से बातचीत करना चाहता हूं, इसलिए आइए वचन को देखते हैं, क्योंकि हमारा परमेश्वर महान परमेश्वर है। उसके वचन में वह पावर है कि वह वचन के द्वारा हर एक मनुष्य के जीवन का उद्धार और कल्याण करता है। इसलिए मेरे प्यारे भाई बहनों, आइए हम उस वचन को देखते हैं। ध्यानपूर्वक देखिए, सुनिए। नीति वचन अध्याय सात वचन एक से। नीति वचन अध्याय सात वचन एक से आइए देखते हैं। हे मेरे पुत्र, मेरी बातों को माना कर और मेरी आज्ञाओं को अपने मन में रख छोड़। मेरी आज्ञाओं को मान, इसी से तू जीवित रहेगा, और मेरी शिक्षा को अपनी आंख की पुतली जान। मेरी शिक्षा को अपनी आंख की पुतली जान, उनको अपनी अंगुलियों में बांध और अपने हृदय की पटिया पर लिख ले। आमीन। <clears throat> Hallelujah. मेरे प्यारे भाई बहनों, यहाँ परमेश्वर का वचन हमें बताता है, जिसमें परमेश्वर कहता है कि हे मेरे पुत्र, मेरी बातों को माना कर। परमेश्वर कहता है कि हे मेरे पुत्र, मेरी बातों को माना कर और मेरी आज्ञाओं को अपने मन में रख छोड़। कहता है जो आज्ञा मैंने तुम्हें दिया है, कहता है मेरी आज्ञाओं को भूल मत, परंतु अपने मन में उसे रख ले। कहता है मेरी आज्ञा को अपने हृदय, अपने मन में रख ले, उसे भूलने का नाम मत लेना, भूलने की कोशिश मत करना। परंतु जो बात मैं तुमसे कहता हूं, जो आज्ञा मैं तुझे देता हूं, कहता है कि उन आज्ञाओं को तू माना कर और उन सारी आज्ञा को, सारी बातों को अपने मन में रख ले। कहता है कि मेरी आज्ञाओं को मान, इसी से तू जीवित रहेगा। आमीन। कहता है कि हे मेरे पुत्र, तू क्या कर, मेरी आज्ञाओं को मान। अगर तू मेरी आज्ञा को मानेगा तो इससे क्या होगा, तू जीवित रहेगा, तू मरेगा नहीं, मृत्यु की तरफ नहीं जाएगा, अर्थात नरक में नहीं जाएगा, तू विनाश में नहीं जाएगा, परंतु अनंत काल के जीवन की तरफ जाएगा। इसलिए कहता है कि मेरी आज्ञा को मान, क्योंकि बाइबल की वचन कहती है कि मैं जो कुछ तेरे लिए कहता हूं तेरे भले के लिए कर, कहता हूं, और जो कुछ तेरे लिए करता हूं तेरे भले के लिए ही कर, करता हूं।
परमेश्वर जो बातें हमसे कहता है ना, हमारे भले के लिए करता कहता है, और हमारे लिए जो कुछ करता है हमारे भले के लिए करता है। इसीलिए कहता है कि मेरी आज्ञा को मान, इससे तू जीवित रहेगा, तेरे पाप मिट जाएंगे, तू पापों से मुक्त हो जाएगा। इसीलिए कहता है कि मेरी शिक्षा को अपनी आंख की पुतली जान ले। कहता है कि हे मेरे पुत्र, तू मेरी जो शिक्षा है ना उसे उसने उसे तू अपनी आंख की पुतली जान ले। मेरे प्यारे भाई बहनों, मनुष्य के अंग में जो सारे अंग में आंख की जो पुतली है सबसे नाजुक और सबसे कीमती अंग होता है, क्योंकि इस अंग को बचाने के लिए हमेशा मनुष्य तत्पर रहता है। क्योंकि परमेश्वर ने जब मनुष्य के शरीर को बनाया तो इसकी सुरक्षा के लिए, उस आंखों की सुरक्षा के लिए, उसकी पुतली की सुरक्षा के लिए उसने ये पलकें बनाई है। क्योंकि ये पलकें क्या करती है, हमेशा उसके उसके लिए हमेशा तैयार रहती है, उसे बचाने के लिए। और मनुष्य के लिए ही संपूर्ण शरीर में जो जो अंग है, जो सबसे कीमती अंग है, वह आंख है। इसीलिए परमेश्वर ने कहा कि जितनी सेवा और जितनी रक्षा तू अपनी आंखों की करता, की पुतली की करता है ना, उतनी रक्षा तू क्या कर कि मेरी आज्ञाओं का किया कर। क्योंकि जैसे तेरी आंखें क्या करती है, तुझे मार्ग दिखाती, तो संसार की सारी चीजें उन आंखों से दिखती है। उसी प्रकार कहता है जो मेरी शिक्षा है ना, उस शिक्षा से भी तुझे ठोकर देने वाली चीजें और तुझे लाभ देने वाली चीजें दिखेगी मेरी आज्ञा के द्वारा। मेरे प्यारे भाई बहनों, इसीलिए उसने कहा कि मेरी शिक्षा को अपनी आंख की पुतली जान ले, क्योंकि आंख की पुतली मनुष्य के लिए बहुत कीमती होती है। अगर किसी भी व्यक्ति की आंख की जब रोशनी जब नाजुक हो जाती है, कमजोर हो जाती है, तो व्याकुल हो जाता है और सोचता है कि क्या से क्या कराऊं, इतना तक कि ऑपरेशन भी कराता है। किस लिए? आंख आंख की रोशनी को बचाने के लिए, आंखों को सुरक्षित रखने के लिए। इसलिए मेरे प्यारे भाई बहनों, परमेश्वर कहता है जो मेरी आज्ञा है ना, तेरी आंख की पुतली के समान जितनी रक्षा तू अपनी आंखों की करता है, उसकी पुतली की करता, आंख की पुतली की करता है, उतनी रक्षा तू तू मेरी आज्ञा का किया कर। उसे अपने अंदर से भूलने ना देना, परंतु अपने मन में उसे रख। कहता है कि उनको अपनी अंगुलियों में बांध ले। कहता है कि मेरी जो आज्ञा है ना, उन्हें अपनी अंगुली में बांध ले। क्यों? क्योंकि तू अपने हाथों को हमेशा निहारेगा, अपनी अंगुलियों को हमेशा देखेगा, तो मेरी आज्ञा तुम्हें याद रहेगी। और कहता है कि तू अपने हृदय रूपी पटिया पर उसे लिख लेना कि वो भूलने न पाए। कहता है जस जो तुम्हारा हृदय है ना, हृदय रूपी पटिया पे मेरी सारी आज्ञा को लिख लेना कि तुमसे भूलने न पाए। मेरे प्यारे भाई बहनों, परमेश्वर की इच्छा है कि मनुष्य उसकी सारी आज्ञाओं को याद रखे, सारी आज्ञा को अपने मन अपने हृदय में बसा कर रखे। तो जब कोई मनुष्य उस परमेश्वर की आज्ञाओं को सुनता है, ग्रहण करता, मानता है, उस पर चलता है, उस पर बना रहता है, तो वह मनुष्य परमेश्वर के लायक ठहरता है। तब परमेश्वर उसके लिए बना रहता है। इसलिए जरूर है मेरे प्यारे भाई बहनों, जरूर है कि परमेश्वर की आज्ञा में सदैव बने रहो, तो परमेश्वर आपके पास हमेशा बना रहेगा। आमीन, हालेलुया। इसलिए आइए आंखों को बंद करिए, सुबह की प्रार्थना हर एक के लिए करते हैं। इस प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर आपके जीवन में बहुतायत की आशीष देगा। धन्यवाद करता हूं मेरे प्रभु परमेश्वर, सृष्टि के मालिक, तेरा धन्यवाद, तेरी महिमा करता है। इस मसीह तेरे नाम में प्रार्थना करता है पिता, अपने पवित्र तेजस्वी सामर्थी बलवंत हाथों को नीचे बढ़ा, ताकि जितने लोग इस प्रार्थना को रिसीव करें परमेश्वर, हर एक को तेरा स्पर्श होने पाए, हर एक को प्रभु तू छू ले, ताकि इनके सर से पांव के बीच किसी भी अंग में कोई प्रकार की बीमारी प्रभु यीशु के नाम से सारी बीमारी बाहर हो जाए। हे परमेश्वर, प्रार्थना करते जितने बीमार व्यक्ति इस प्रार्थना को रिसीव कर रहे हैं, आज उनके शरीर से सारी बीमारियां निकल जाए। हे परमेश्वर, प्रार्थना करते हैं इनके जीवन में जो भी घटी है परमेश्वर, हर एक घटी को भर दे, रुके हुए अधूरे काम पूरे होने पाए। हे परमेश्वर, प्रार्थना करते हैं इनके रोजी रोजगार, काम धंधे, बिजनेस, व्यापार पे तू आशीष दे, बढ़ोतरी बरकत होने पाए। हाँ मेरे प्रभु, मैं प्रार्थना करता पिता, हे परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता जितने प्रार्थना सुनने वाले लोग हैं, इनकी शारीरिक कोई भी तकलीफ है वो निकल जाए, इनके सर में दर्द हो निकल जाए, आंखों की तकलीफें, कान की तकलीफें, नाक में हो, मुंह में हो, नष्ट होने पाए, गले में तकलीफ हो निकल जाए, सीने में कोई बीमारी हो निकल जाए, पेट में तो पेट की बीमारी निकल जाए, कमर को तो कमर की बीमारी निकल जाए, रीढ़ की हड्डियों की बीमारी निकल जाए, घुटने की तकलीफें निकल जाए, हर एक जोड़ों का दर्द, गठिया बात की बीमारी, साटिका की बीमारी निकल जाए। प्रभु यीशु के नाम में आदेश करता हूं, प्रभु यीशु के नाम में आदेश करता हूं कि तुम्हारे शरीर के अंदर से गठिया बात की बीमारी तो निकल जाए। हे मेरे महान परमेश्वर, इनके शरीर में ब्लड नहीं बनता तो बनने लगे, जिसका प्लेटलेट्स डाउन है तो वह बिल्कुल बढ़ना चालू हो जाए। वो परमेश्वर, जिसके अंदर खून की कमी है तो भरपाई हो जाए, जिसका लीवर खराब हो चंगा हो जाए, किडनी खराब हो चंगी हो जाए, गैस की बीमारी नष्ट होने पाए, अपेंडिक्स, हार्निया, फाइलेरिया की बीमारी, थायराइड की बीमारी निकल जाए, जिसका हाथ नहीं उठता उठने लगे, पैर नहीं चलता चलने लगे, लकवे का बीमार चंगा हो जाए। प्रभु यीशु के नाम में आदेश करता हूं कि ट्यूमर की बीमारी निकल जाए, बवासीर की बीमारी निकल जाए, प्रभु यीशु के नाम से जुकाम, खांसी, बुखार निकल जाए, टाइफाइड, मलेरिया, उल्टी दस्त की बीमारी, पेचिश पड़ना बंद हो, किसी भी प्रकार के चर्म रोग, खाज खुजलियां नष्ट हो, किसी भी प्रकार के दाग धब्बे, सफेद दाग नष्ट हो, पीलिया, स्नोफीलिया की बीमारी निकल जाए, लहू पानी की बीमारी निकल जाए। जिसके पास संतान न हो परमपिता परमेश्वर उन्हें संतान दे। प्रभु यीशु के नाम से जिसके शरीर में दुष्ट आत्मा निकल जाए, दुष्ट आत्मा निकल जाए। हे परमेश्वर, के घर परिवार, रोजी रोजगार, काम धंधे, बिजनेस, व्यापार में आशीष दे, बढ़ोतरी बरकत होने पाए। हाँ मेरे प्रभु, जिसके पास रोजगार नहीं रोजगार दे, नौकरी नहीं नौकरी दे, जो गरीबी से श्राप में छुटकारा पाए, कर्ज में कर्जा अदा हो जाए, जिसके पास घर नहीं घर हो जाए, चलने का साधन नहीं चलने का साधन। हे मेरे महान परमेश्वर, प्रार्थना करते इनके जीवन में अलौकिक चमत्कार होने दे प्रभु। हम प्रार्थना करते जितने प्रार्थना सुनने वाले हैं, इनमें जितने विद्यार्थी हैं परमेश्वर, पढ़ाई लिखाई करने वाले, उनके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र पे आशीष हो और पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़े, जीवन के लक्ष्य को पूरा करें। हे परमेश्वर, प्रार्थना करते जितनी नौकरी करने वाले या बिजनेस करने वाले, कमाने वाले लोग हैं, उनकी कमाई पे बरकत होने पाए। जितने सेवा करने वाले देख रहे हैं प्रभु, उनकी सेवकाई बढ़े, उनके द्वारा तेरे बड़े बड़े अद्भुत काम होने पाए। हाँ मेरे महान परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूँ कि हर एक उन व्यक्ति के लिए हे परमेश्वर, जितने लोग इस प्रार्थना को रिसीव कर रहे प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं अपने स्वर्ग का झरोखा खोल और स्वर्गीय आत्मा हर एक के अंदर आने दे, ताकि हर कोई आत्मा में भर जाए। लिबरेशा रेखा बारंदो सुंदुलोर बासा कला अब्बल अबसिंगेरेंदो सोलोर बासा कला वसंदलेरे। महान परमेश्वर, हर एक को छू और चंगा होने दे। हर एक के लिए प्रभु एक नया चमत्कार होने दे, हर एक व्यक्ति के लिए चमत्कार होने दे प्रभु, छू और इन्हें चंगा कर। हे प्रभु, मैं प्रार्थना करता जिन जितनी कलीसियाएं बंद पिता, हर एक कलीसिया के ऊपर आशीष दे, ताकि तेरी आराधना और प्रार्थना उसमें गूंजना चालू हो जाए। हे मेरे महान परमेश्वर, जितने तेरे सेवक है प्रभु जेल खाने के अंदर बंद है प्रभु, उन्हें आशीष दे ताकि वे आजाद होने पाए। हे परमेश्वर, प्रार्थना करते सभी शासन प्रशासन के सभी अधिकारियों के लिए, सभी अधिकारियों के लिए, ताकि हर एक को आशीष दे, ताकि हर एक को तेरा सच्चा ज्ञान और बुद्धि प्राप्त हो, उनके घर परिवार बीवी बच्चे सब स्वस्थ और भले चंगे होने पाए। हाँ मेरे महान परमेश्वर, तेरा साथ हर एक के साथ हो, तेरा हाथ हर एक के सर पे बना रहे। अनुग्रह शांति से भर मेरे प्रभु यीशु के महान नाम में मांगते हैं, आमीन। परमेश्वर हर एक को आशीष दे। God bless you. धन्यवाद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।